LEZEN STU DENT है जिसको BSayizar करना है लेकिन Bdr सेसे स्टार्ट करें लेकिन अव िस्ट इसको कम कैसे कर एक यह साइक्कलोंa थो कैसे होगा तो उस के अन्दर हम क्या रातें इन्शॉरंस कर आतें हमें इन्शॉरंस की सर्वीसे कर दो के अंदर वैसे ही बिजनेस चलाने के लिए में और भी बहुत सारी सर्विसेश चाहिए बैंकिंग सर्विसेश ट्रांस्पोटेशन सर्विसेश पोस्टल सर्विसेश कम्यूनिकेशन तो यह सब चीजे भी बहुत इंपॉर्टेंट है तो वही आज का हमारा टॉपिक है डाट इस बिजनस सर्विसेश तो सबसे पहले इसके अंदर हमारा क्या है इंशॉरेंस सर्विसेश हम देखेंगे इंशॉरेंस सर्विसेश क्या है इंशॉरेंस नामस अपने सुना होगा क्या होता है लेकिन हमें एक्चल नहीं पता इसका इंपॉर्टेंस क्या है तो इंशॉरें एक तरी सकी से हम बोलते हैं, इसमें दो parties होती है, जिसके बीच में agreement होते है, that is insurance and insplain, insuring, insuring कौन हो गए, हम लोग हो गए, जो हम insurance करवाते हैं और company को क्या बोला जाएगा, insurer बोला जाएगा, अब insurance हम क्यों कराते हैं, जिससे अगर हमारा business हम start करें, तो हमें रिस्क रहता है कि कभी भी cyclone आ सकता है, earthquake आ सकता है, fire आ सकता है, तो उस case में क्या होगा, मेरा पूरा business रिस्ट्रा है, मैंने अभी तक जो महनत की उसका क्या, तो उस case के अंदर insurance company होती है, जो हमारे laws को compensate करती है, मैं यह नहीं बोलती है कि insurance company क्या करती है, risk कम करती, न तो क्या insurance company आपको यह guarantee देगी कि cyclone नहीं आएगा, नहीं, मैं कैसे बाते कर रहे हो, ऐसे तो हुई नहीं सकता, तो वही चीज है कि risk कम नहीं कर सकती, लेकिन आपके financial loss को क्या कर सकती है, कम कर सकती है, जितना हमारा loss होता है, उतना 100% नहीं, बट हम बोल सकते, 80-90% क्या लेती है, तो उसे ही बोला जाता है, insurance, जैसे हम हमाई factory का, office का, business का insurance कराते है, वैसे हम देखेंगे, various types of insurance होते है, जो कि हम आगे देखने वाले है, तो clear insurance, एक बार हम इसका meaning definition देख लेते है, क्या भी है, that is, insurance refer to debt return contractor agreement between two parties, जो मैंने का, ये दो parties की बीच में होगा, that is, insurer और insurer, through which, insurer pays the premium, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अगर मैं insurance करवा रही हूं, तो मुझे इसके, इसमें premium pay करना पड़ता है, yearly premium आपको पे करना पड़ेगा, ये depend करेगा, कि आप कौन सी policy ले रहे हो, कितने time के लिए ले रहे हो, इसमें कितना risk है, उसके according क्या होगा, premium decide ह and as against getting an undertaking from the insurer that he will be compensated as per the risk covered and the amount decided for the financial loss, तो जैसे ही आपका amount decided है, उसके according आपका क्या होगा, यहापे compensation दिया जाएगा, जो कि insurer company times पे दे देगी, clear है, तो insurance का मतलब आप लोग को I think clear हो गया, ये बस एक agreement है between the two parties, जब भी loss होगा, तो उसके में आपको आपकी risk का जो भी loss हुआ है, उस case में आपको compensation दिया जाएगा, clear, now हमने insurance देख लिया, अब insurance की कुछ principles है, so first one, principle of utmost good faith, अब utmost good faith का क्या मतलब होता है, जब भी हम insurance कराते हैं, तो जो दोनों parties है, insurer और insurer, इन दोनों parties को अपनी जो भी contract की जो भी बाते हैं, वो clear क कुछ भी एक दूसरे से हाइट नहीं करना चाहिए, जैसे insurance company है, तो उसको insurance company अपनी insurgy party को बताएगी, कि आपके ये policies के अंदर क्या-क्या कवर, क्या इसके अंदर चीजें कवर नहीं है, क्या चीजें है, इसमें कवर है, उनको ये सारा disclose करना पड़ेगा, नहीं तो पता मैंने तो यहां पर accident का करवा लिया है insurance, और उन्होंने बोल दिया कि नहीं, आप ये four wheeler से अगर आपका accident हुआ है, तो इसमें cover नहीं होगा, तो क्यों नहीं cover होगा, ये सब चीजें उनको पहले ही clear करनी चाहिए, तो वही चीज़ है, दोनों parties को एक दूसरे से जो भी अब जैसे हम एक example लेते इसके अंदर, अगर मुझे insurance करवाना था मेरे घर का, ठीक है, home insurance मुझे करवाना है, मैंने insurance company में call किया, वहां से मुझे agent को बेज दिया गया घर पे, वो घर पे आके सब चीजे देख के जाता है, क्योंकि उसके according को क्या करते है, policy, decide करते कि कि कितना amount का insurance होगा, और उसके according premium कितना, premium किस पर decide होता है, आपके policy amount पे, आपके duration पे, और आपके यहां पे कितनी risk है, उसके according, तो agent आया घर पे, agent ने देखा, पूरा घर देख लिया, अब उस case में क्या हुआ, मैंने उसको नहीं बताया कि हमारे घर के नीचे एक, क्या है, go down है, wooden flo during का है, तो उस case में, जब यह party को पता चलेगा, company को, तो उस case में वो क्या करेगा, हमारा जो यह contract है, वो क्या कर देगा, void कर देगा, और जो अभी तक हमने उसे premium दिया है, वो भी हमें वापस return नहीं किया जाएगा, तो इसलिए बोला जाता है, कि principle of utmost good faith, मतलब दोनों parties को, एक दूसरे को सारी चीज़ें यहां पर disclose करनी चाहिए, अगर कोई भी चीज ऐसी है, जो आपने disclose नहीं की है, तो उस case में, आपका यह contract क्या हो जाएगा, void हो जाएगा, clear, तो यह हमारा first principle था, second है principle of indemnity, इसका क्या मतलब होता है, कि अगर जैसे, मैंने जितना insurance policy यहां पर, मैंने जो भी policy यहां पर करवाई है, जितने amount की मैंने यहां पर policy करवाई है, तो उस case के अंदर जितना मेरा damage हुआ है, मैं उतना ही recover कर सकती, अगर मैंने 5 lakh की policy करवाई थी, home की, ठीके, मैंने home policy ली थी insurance की, उस case के अंदर, अगर मेरे यहां पर कुछ भी होता है, cyclone आता है earthquake आता है, कुछ भी आता है, तो उस case के अंदर damage तो मेरा 3 lakhs काई हुआ, तो company मुझे 3 lakhs तक ही compensate करेगी, उससे जादा करे सकती है, नहीं कर सकती है, और ना मैं claim कर सकती हूँ, कि जितना मेरा risk यहां पर, जितना मेरा loss हुआ है, उससे जादा मैं benefit नहीं ले सकती, उसे बोला जाता है, indemnity, clear है, जितना आपका risk था, जितना आपने यहां पर loss bad किया है, उतना ही आपको company देगी, उससे जादा आपको नहीं देगी, then next is insurable interest, अब इसका क्या मतलब होता है, जहां पर मेरा खुद का financial interest है, जैसे अगर घर मेरा पुपका है, तो इसमें मेरा interest है, लेकिन अ मैं बूलोगी, मेरा नुकसान नहीं है, इसमें नुकसान किसका होगा, ओनर का होगा, क्योंकि घर मेरा नहीं है, लेकिन अगर मैं बूलोगी, मेरा घर है, तो उसमें मेरा financial loss होगा न, तो वही चीज बोल रहा है, insurable interest मतलब क्या हुआ, जहां पर आपको खुद का financial loss होता है, तो वही चीज़ है, कि क्या ऐसे हो सकता है कि मैं मेरे नेवर के कार का insurance करवा जो, नहीं, अगर उसके कार ठुखेगी तो इसमें मेरा क्या नुकसान है? है मेरा कुछ loss? नहीं है, तो वही चीज़ वो बोल रहा है, कि जहां पे आपका interest है, जहां आपका financial loss हो रहा है, अब वही क्या करवा सकते हो अपना इंशुरेंस कर बा सकते हैं चलिए और लास्ट इस अबरोगेशन सब्रोगेशन में आप एडिशनल बेनीफित नहीं ले यह सकते जैसे अगर मैंने का कि मेरा का देमेज बागा और मैंने का इंशॉरेंस लिया था टीके तो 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 बुरी तरह मतला हमारे पास आप ट्रांसफर कर दो, भले से वो कौन सी भी हालत में हो, क्यों? क्योंकि उन्हें ही डर रहता है कि आप वो जो कार्ट थी, जो कि ठुक गई बुरी तरीके से, उसे as a scrap sale करोगे और कुछ ना खुछ benefit ले लोगे और ऐसा होता भी है, कि अगर पूरी damage हो गई, हमें तो insurance company ने claim दे दिया, लेकिन जो गाड़ी हमारी ठुकी थी उसका क्या, तो हम उसे sale करके scrap में amount ले लेते, तो वही वो बोल रहा है, insurance company बोल रहा है कि ये एक principle है, subrogation का, जिसमें आप additional benefit नहीं ले सकते, क्योंकि आपका जो भी claim था, वो आपने recover कर चुके है, तो उसके जब आपका जो भी आपने यहाँ पर असे आपका जो भी बिसनेस, जो भी आपने असेट से आपके क्या करवाया है, insurance करवाया है, और वो अगर fully damage हो गया है, उस case में आप ownership दोगे, जब आपका fully damage होगा, जब ही दे सकते हैं, तो उसी case में वो गोड़ होगा, तो ये principle आपक clear, now next is types of insurance, अब insurance के बहुत आरे types, जैसे यहाँ पर फिर्स दिया हमें life insurance and general insurance, life insurance को भी दो पार्स में categorized किया गया है, first is whole life insurance and second is endowment insurance, अब ये क्या होता है, whole life insurance में क्या होता है, कि जैसे इस case में अगर person की death होती है, तभी आपको full amount दिया जाएगा, उससे पहले नहीं दिया जाएगा, when a person dies, we will get the amount of policy, that is whole life insurance policy, और जब हम second बात करते है, endowment की, तो उस case में क्या होगा, कि मैंने जाके क्या करवाती है, 20 years का मैंने policy ले ये life insurance का, अब 20 years के case में क्या होगा, अगर 20 years के अंदर मेरी death होती है, तो उस case में, वो amount किसको मिल जाएगी, मेरी nominee को मिल जाएगी, मेरा जो भी legal head हो, इसको मिल जाएगी, लिकिन अगर 20 years में death नहीं होती है, तो वो full amount किसको दे दिया जाएगा, मुझे दे दिया जाएगा, that is endowment policy, तो य 20 years के मैंने policy कराई है, उसके according उस time period में, अगर आपकी death होती है, तो ठीक है, नहीं तो full amount आपको दे दिया जाएगा, clear, then general insurance, now general insurance के अंदर कुछ policies दे गई है, that is first one is goods transportation insurance, अभी general insurance के अंदर क्या होता है, कि हम बोलते हैं, जादा ये business वाले जो होते हैं, उनके लिए ये policies है, इस प्लेस में बोलते हैं, एक प्लेस दूसरे प्लेस पर रांसपोर्ट किया जाता है, तो उसमें risk होता है, कि जादे जादे डिस्ट्रॉय हो गए, तो डेमेज हो गया तो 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 बहुत सारी risks के माइन में तो आते हैं, तो उस case के अंदर हम ये आपे insurance ले सकते हैं, कि अग क्या गया, सी रूट से, कि हम सी के थू रूट के थू क्या कर रहे है एंड चानिक से, ऑग मैं विद्ट लिए सथा रांसपोरेशन कर रहे हो गएगा, लिक बाग लिए इक गांज हो कि तो हम फीश नामारी चानली सांद हो मिन कर रहे हैं तो फॉ प्वास के अंदर भी नहीं risky भी है और अधना costly भी है क्योंकि कभी भी हम बोल सकते हैं कि crash हो गया तो plane तो उसकेस में क्या होगा goods destroy हो जाएंगे तो इसी नहीं ही क्या होता है एक तरीके से risky होता है क्योंकि insurance company को पता है इसमें तो risk बहुत है तो इसमें क्या होगा वो क्या करेगा insurance से premium भी जादा लेगा जब भी हम by through air करते हैं अगर goods transport तो उस case में रिस्क ही जायता है जादा और उस case में आपको premium भी जादा pay करना पड़ेगा and then last is rail और road transportation हम कर सकते हैं bus की through trucks की through वाट उसमें भी हमें डर रहेगा tap का राइट तो कभी भी goods destroy damage हो सकते हैं तो उस case में भी आप insurance करवा के अपने यह risk को कम कर सकते हो risk कम नहीं हो सकता बद financial losses आपका compensation हो सकता है तो वही चीज़ हम यह insurance का करवा सकते है then fire insurance fire insurance हम किसमें business में भी हो सकता है personally हमारे घर में भी हो सकता है कभी fire लग सकती है नो क्या हमें पता है नहीं पता तो उस case में fire insurance करवा आग लग जाती है सब चीज़े destroy हो सकती है हमारे business में इतने good sites इतने materials पढ़े रहते हैं सब destroy हो जाएंगे तो उस case में आप क्या कर सकते हो, आप insurance करवा सकते हो लास्ट इन्षॉर्ण्स तो अगर उस केसमें आपको कोई भी प्रब्लम है तो उस केसमें आपको इन्षॉर्ण्स नहीं दिया जाता है तो हेल्थ इन्षॉर्ण्स आप करवा सकते हो आप अपने विकल का इन्षॉर्ण्स करवा सकते हो आप अपने वाइस का करवा सकते हो हम बोलते कि बहुत अच्छा सिंगर है तो उसको क्या होता है हमेशा यह डर रहता कि हम गला खराब हो गया तो उस केसमें उसके बहुत सारे सande कैंपना सब्रेट्राइट नो सब्लस आगे सब्सक्राइब और तो घुमिंधे ना कने था कि रहा सकता है वे फानिशन चीनाैज कि अफ़ी में कि है network ट्रों वा सकते हैं आपकें तो सब्सक्राइब किसमें कौनसे insurance हमने life and general insurance में determinations हमने देखे अलग अलग क्या ओके ना इरड़ा insurance regulatory and development authority अब यह क्या है जो हमने insurance अभी तक देखा इसको guideline कौन देता है इसको पूरा control कौन करता है इतनी सारी insurance companies है इनको देखता कौन है कि यह अपने policy holders का दिहान तो रख रहे हैं तो यह कौन है यह है इल्डा जो की guidelines देता जाता है कैसे control करना है सारी insurance companies को so it is the legal institutions which manage the regulatory and development activities in the field of insurance यह सारी चीज़े कौन देखता है इल्डा देखता है अब इसके objectives क्या है main objectives हम देखते हैं इसके क्या है first policy holders get more choices क्यों more choices कि कहा investment करें right कि कहां हमें हमारा amount invest करना चाहिए तो इसके लिए यह objective हो गया companies के लिए second it promote healthy competition healthy competition यह कैसे हो गया एक तरीके से कि इतने सारी insurance companies है तो वो क्या कर रही है कि इतनी competition बढ़ता है तो उसके इसके अंदर हम क्या सोचते कि premium कम से कम रखे क्योंकि जहां premium कम है वही policy holders जाएंगे वहीं पर लोग invest करेंगे तो इस तरीके से यह big object होते है कि promote healthy competition इससे क्या होगा create होगा यह customers कहां जाएंगे जहां उन्हें premium कम मिलेगा right then next is mobilize more resources for the economy अब जब इहां पर क्या होगा कि जब amount आएगा companies के पास तो company क्या करते है क्या वह पैसा रखके रखती है अपने पास नहीं वह कहीं और invest करेंगी और जब वह invest करेंगी कहीं और तो क्या हो रहा है हमारी economic development हो रहा है तो इस तरीके से होगा एक तरीके से utilization होगा जिससे हमारी economy डवलप हो सकती है next is self-discipline तो वह जो चीज मैंने बताई कि ADA क्या करता है controlling रखता है कि साली insurance company अच्छे से काम कर रही है नहीं तो वही चीज़ें एक self-discipline maintain रहेगा and last is to create a mechanism for the complaint addresses इसमें क्या होगा कि अगर कोई policy holders पे अगर यहां नहीं दिया जा रहा है तो वह complaint कर सकते हैं और complaint करेंगे तो कौन उसे सही करेगा ADA सही करेगा ADA सब लोगों की बात सुनेगा policy holders के बात सुनेगा अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसको clear करेगा तो यह सब चीज़े क्या थे ही कुछ हमने objectives यहां देखें जो कि किसके थे इंशॉर्स तो देख ली अब next हमारी services यह भी पोस्टल सर्विसेज अब पोस्टल सर्विसेज यहां पर हम देखेंगे कुछ और भी सर्विसेज हैं जो कौन दे रहा है हमें पोस्ट काट के अंदर हमने पहले एक ब्राउन कलर का एक जा शुछ भी लिचफीं ग्र esaug कोई पता है तो वो क्या था general post and letters तो यह services दी जाती है then next is registered post अब registered post क्या हम गया general post में तो ठीक है हमें letter भेजना था हमने letter लिख दिया और हमने वो brown box में डाल के आ जाते थे और वहां पर हमारा क्या हो जाता था जहां पर transfer करना है वो अब registered में क्या होता था जैसे अगर मुझे किसी को भेजना है तो मैंने उसमें registered करके मैंने उसमें जो letter था वो post कर दिया लेकिन registered में क्या होता है acknowledgement मिलता है कि हाँ receiver को letter पहुच गया that is registered post तो इसमें थोड़ी से charges जाते हो जादा होते है general में हम देखे nominal charges होते है normal मतलग उसके अंदर हम देखे कि कोई stamp लगता है तो वो उसमें stick किया जाते तो उतने nominal charges होते है बड़ रजिस्टर के थोड़े से charges भाए होते है then next is parcel services अब parcel services क्या हो गया जैस्टे हम letters भेजते है तो उस case में देखे parcel हमें कुछ भी goods अगर भेजने रहते तो उस case में हमें यह services भी दी जाती है by the poster right कि कुछ भी अगर हमें goods वागिरा send करने कहीं transport करना है तो अभी हम businessmen यह लोग भी क्या करते सब कुछ पोस्ट कर देते हैं सारे जो भी हमको goods कहीं दूसर सिटी में देने तो इस सब चीजे क्या है ताइस पार्सल सर्विसे अब पार्सल सर्विसे के अंदर हम यह देखते है कि कोई दूसर जो वैल्यूएबल गूर्स होते है जैसे हम गोल्ड सिर्वर यह सब की आजकल दी गई है यह जो हमारे पोस्टल सर्विसे देते हैं इसके अंदर यह बहुत मतलब वैल्यूएबल गूर्स को भी ट्रांस्पोर्ट किया जाता है बट वहीं है उसके चार्जिस बहुत जादा हाई होगे दैन नेक्स इस पीड पोस्ट अब स्पीड पोस्ट के तो कैसे पोचेगा बाइ स्पीड पोस्ट क्लियर इसकी थोड़ी सी रेट जादा होगी तो तो वह नहीं आपको जितनी अच्छी सर्विस मिलेगी उसकेस में आपको रेट भी थोड़ी से जादा बैर करने पड़ेगे दैन एक्सप्रेस पार्स अब एक्सप्रेस नाम समझ अच्छों एक्सप्रेस वाला कर क्या कर देगा पोस्ट एति टैस्था चरांसपोर कर देगा記ोर को द flexoku दैर सिसौन सविसे अब से ने साव घृषिस और से तो कुद डेशे है कि अन्दर सी पोस्ट की नहीं बैकिंग सर्ट फिसेज भी सट ओंगे है huh consideringez हैं नहीं रिक्यों every accounting opportunities open यह साय banking services even हम सचन्फ little करें है तो सेव경 services कि अगर मेरे पाइब surplus amount ठλαब है डुछो हम बोलते हैं कि हम bank धेको deposit करते हैं उसी case में हम यहां परshore day deposit कर सकते हैं यहें हमें क्या देगा interim, right, ऍद्धन sónचन्क, Cir Eminence, Recurring deposit, Cirering deposit सब्सक्राइब इस खरण दॉसमेरान की सार्ट्री आपको अन्धी हमार दिपोसित मर्साइब एंदर मुझे इस टाइम के दूरेशन के बाद मुझे किया मिलेगा इंट्रेस गदा इसके अंदर वही चीज़े आपको monthly fixed amount deposit करना पड़ता है then next is term deposits term deposits FD जो आप bank में deposit करते हो fixed deposits तो वैसे term deposit 5 years के लिए मैंने हापे क्या कर दिया 5 lakh का amount deposit की है so that is 5 lakh का amount 5 years के बाद मुझे maturity पे मिल चाएगा with interest that is term deposit banking services दे रहा हो हमें postal भी दे रहा है but वही चीज़े बैंकिंग में चाहिए थोड़ा इंफ्रेस थोड़ा बहुत जादा मिलता है इसलिए banking हम जादा rapper करते है postal हम इतना rapper नहीं करते है clear? अब कुछ और भी services है वो क्या है देखते हम so now next is national savings certificate NSC अब यह क्या है एक तरीक़ी का इंवेस्मेंट है कि इसे हम क्या करते है इसे हमें purchase करना पड़ा है जिसे हम shares, revanchers, purchase करना इंवेस्मेंट के लिए तो वैसे कि NSC होता है जिसे क्या किया जाता है? purchase किया जाता है हमने purchase कर लिया और उसके बाद इसका एक duration होता है after five years हमे क्या हो गया कि मैंने क्या जाता है मैंने investment किया है उसके बाद उसे मुझे क्या मिल जाएगा? इंट्रेस के साथ वह amount दे दिया जाएगा that is NSC हमें purchase करना है then next is KVP that is किसान विकार पात तो इसके अंदर हमें किसान से समझ में आ रहे है किसके लिए for farmers इसके अंदर farmers invest करेंगे जितना यहां पर उनको amount लगाना है वो क्या करेंगे यहां पर deposit करेंगे और उस case के अंदर उनका जो amount रहेगा वो double हो जाता है जितने टाइम के लिए भी उन्हें पर duration उनका रहेगा उसके बाद क्या होगा उसका amount उनका double हो जाएगा clear then next is PPS Public Provident Fund यह Provident Fund आपने देखा होगा कोई भी business companies में जब हम job करते है तो हमारा इस PF वहां से deduct कर दिया जाता है जो आपकी salary रहती है उसमेंसे क्या होता है कि deduct कर दिया जाता है और जब हमारे retirement होता है तो उस case में retirement benefits के साथ हमें यह PF का amount भी दे दिया जाता है लेकिन अब उनका क्या जिनके छोटी-मोटी shops है उनके लिए साथ तो यह नहीं होता तो उनके लिए यह अलग से एक PPF account हो open करवा सकते है और अपना जो amount है वो हमेशा मतलब monthly वो क्या करेंगे कुछ ना कुछ amount अपना वहाँ पे deposit कर सकते है और फिर उनका एक duration time होगा उसके बाद उनको वो amount दे दिया जाएगा तो वही चीज़े जिनके लिए जिनके लिए provident fund नहीं था उनके लिए public provident fund आ गया है जिसके लिए वो क्या कर सकते है अपना savings कर सकते है monthly और यह जाके deposit कर सकते है then next is MIS monthly income scheme अब इसमें आपको समझ मेहारा कि हमें monthly कुछ earn करना है right monthly मुझे interest चाहिए तो उनके लिए यह वाली scheme available है कि अगर आपको ऐसा चाहिए तो पहले तो आपको देखो deposits करना पड़ेगा deposit नहीं करो के तो मिलेगी कैसे income तो पहले आप deposits कीजिए और उसके बाद आपको एक time के बाद क्या होगा monthly आपको interest यहाँ पे देजिया जाएगा that is monthly income scheme then money order money order में हमने सुनाएं कि हमें money transfer करना है? ने हमें एक जगह से दूसरे jamвой में पेellूसरे जाल्राजा कि अगर आपको time क्या हो कहत showers यह सå कुछने city तो पहले पहले जाना कि टाइम लगता यहां से एक city में दूसरे city में अगर आपको money वो सारी services अब postal services के अंदर भी include होने लगे I think so clear है सबको यह postal services क्या-क्या थी Okay Now next service that is go down warehouse services अब warehouse क्या होता है हमने business मेर हमने फैक्टरी को ली ठीक है फैक्टरी मैंने start कर लियो मैंने इतने सारे यहां पर goods manufacture करते हूँ पर क्या तुरंत वो हम बोलते हैं कि सारे sale हो जाते हैं नहीं उस case में मुझे मेरा go down रखना पड़ेगा एक warehouse रखना पड़ेगा जिस case में मैं क्या कर सकती हूँ वो goods को store करके रख सकती हूँ preserve करके रख सकती हूँ कभी भी जो demand होगी तो हम क्या कर सकते हैं इनको sale out कर सकते हैं यह तो demand होती जाती है और supply है ही नहीं तो वो कैसे possible होगा तो इसलिए warehouse की वहां पर quality goods हमारे जैसे की जैसे रहते हैं वैसे preserve रहें उसे बोला जाता है go down या warehouse it creates time utility for product time utility में वही चीज है कि जब goods की demand है तो मैं क्या कर सकती हूँ उनको supply कर सकती हूँ इसलिए warehouse है factory में business में आप कब तक रखोगे अपने goods को कितना आप तक store कर सकते हूँ एक limited रख सकते हो लेकिन जब आप warehouse go down रखोगे तो unlimited periods of time आप महाँ पर क्या कर सकते हो इसलिए goods को store करके रख सकते हूँ इस go down रखोगे तो उस case में private and public दो तरीके के go down होते है private क्या हो गया कि मेरा खुद का factory है और मैंने साथ में क्या कर लिया एक मेरा खुद का go down मैंने start कर लिया लेकिन अगर जब मैं public की बात करूँगी तो उस case में क्या हो गया जहां पर public कोई भी आकर अपना यहां पर क्या कर सकते good store कर सकता है मतलब कि किसी की ownership है और वो सब को क्या कर रहा है rent पर दे रहा है go down कि आप भी आकर स्टोर कर सकते हो आप भी आकर स्टोर कर सकते हो इंडिया के अंदर तो उसे बोला जाता है custom duty तो अब उस case के अंदर हम देखेंगे custom duty paid go down and wanted go down अब इसमें क्या custom duty paid go down क्या हो गया कि जैसे मैंने goods मैंने इंडिया के बाहर से goods मंगवा है जैसे goods मेरे import हुए तो उस case के अंदर मैंने custom duty pay कर दी अब goods की duty तो पे कर दी लेकिन अब भी मुझे यह नहीं पता कि मुझे goods को यहीं लखना है या कहीं और मुझे transfer करना है राइट में पास कोई transportation facilities नहीं है मुझे अभी नहीं समझ में आ रहा है तो उस case में मैंने एक बार custom duty pay करके वहीं पोर्ट पे मैंने goods को वहीं पे store कर दिया तो store कहां किया जाएगा वहां के warehouse में वहां पोर्ट पे भी warehouse बने हुए रहते तो वहां पे हमने हमारी goods को store कर दिया तो यह हो गया custom duty paid गोड़ा और जहां पर अपने custom duty पे नहीं कि उसे बोला जाता है मैंने goods ले लिए लिकिन यह हो सकता है मेरे पास payment करने के लिए amount नहीं है यह हो सकता है कि मुझे यहीं से कहीं दूसरे country में export करना है मतलब re-export करना है goods को import कर दिया आप दूसरे country में मुझे वापस export करना है that is re-export of goods तो मुझे इंडिया में तो लाने ही नहीं नहीं थे इंडिया में तो मुझे मैं यहीं इसी port से दूसरे country में transfer कर दूँगी तो उस case में भी हम क्या करते हैं वहां port पे हम warehouse के अंदर इस goods को store करते हैं लेकिन इसको यहां पर हमने duty पे नहीं की यह उसे बोला जाता है बॉंड़े बैर हाउस तीक है रिजन्स और भी कुछ हो सकते हैं यह इकजांपल्स यह एक्जांपल्स हो सकते हैं for the bonded warehouse यह नेक्स टीज हम लास्ट है हमारा जो की है usefulness पर पैक्टियों अब usefulness के अंदर है general and specific general इस प्रड़ान मतलग कि बढकता है लिए कोई भी गूर्स यहां पर आप आपे लिए राचार स्टोर कर सकते हैं यह एक्टों कहुछ ए स्पेसिफिकें की नहीं कैसे यही तो यहां पर आप अपर अपर ज़या की यही यह वह एक्टियों पर जाएंगाइ वीशे हो ग्राब कुछ specializations चाहिए उनके लिए कुछ specialization storage के लिए चाहिए तो इसी लिए कुछ होते हैं जो special go down होते हैं और कुछ होते हैं जो general clear तो यह सब हमने यहां पर types देखे that is all about the types of wear house or go down clear and now the next services that is last that is the transportation services transportation आमें पहले भी देखा कि बूट्स को ठांसपोर्ट करने के लिए हमें services तो चाहिए हमें transportation चाहिएगा transportation services facilitate transit of goods people from one place to another people को भी transport कर सकता है और बूट्स को भी transfer कर सकता है that is transportation services अब इसके अदर क्या के type Z that is first one that is human operated अब देखे human operated में क्या थे रिक्षाज हमने देखे जो रिक्षाज चलाते थे cycle वाले रिक्षाज होते थे तो वो क्या करते थे goods load करके एक जगा से दूसरी जगा जाते थे तो भी transportation services हुआ जो अभी भी बहुत जगा पर बहुत cities में अभी भी प्रिवेल करता है निम्ल ओप्रेटेग अमले वर का घृण करते है जिसकेसमे अनिमल के थ्रू हम क्या कर सकते हैं goods को ठ्रांसपोर्ट कर सकते हैं और स्क्रांसट कर सकते हैं लाइस पधहिए श्कह miteinander Ayanoe को छेडियी वह पर सकते थे थे कर सकते हैं हो जाता है, then roadways, roadways में हम देखते हैं, buses हो सकती है, है ना, जो हम देखते हैं, BRTS भी होती है, तो उसकेस के अंदर goods transport हो सकता है, trucks भी होती है, तो यह सब क्या है? यह roadways हो गया, then waterways by sea route, जो हमें पता ही है, कि उसके तुर होता है, and transport through the pipelines, pipelines, pipelines के तुरू भी हम बोलते है, इसे petrol हो गया, या ऐसे कुछ waters हो गया, तो उसकेस के अंदर हम बोलते है, pipeline के तुरू भी water, और यह सब transport की जाते है, तो यह सब हमने क्या देखा, transportation services देखी, और कितने types से हम क्या कर सकते है, goods को transport कर सकते है, वो चीजे हमें देख लिए, तो यह आज का हमारा topic फिनिश होता है, that is business services, अब हम next video में देखेंगे हमारा next business services टू, जो किसे banking की बात करेगा, वो पूरा हमारा chapter banking के अंदर है, ओके, so please like कीजिए, subscribe कीजिए, comment कीजिए, कैसा लग रहा है आपको यह video और आपको किस तरीके से समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो please like कीजिए, okay, bye